हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लाई हूँ वो है noodles की रेसिपी और जो बहुत ही बिखरे बिखरे बने हुए हैं। देखिए मैं आपको एक एक करके दिखा रही हूँ कि noodles कितने अच्छे से बिखरे हुए हैं, कहीं से भी उठा लीजिए, कोई भी noodles आपस में चिपक नहीं रहा है। तो आप अगर स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे जैसे मैं बताऊंगी तो आपके noodles भी ऐसे ही बिखरे बिखरे बनेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई में जो है तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके बाद मैं इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज बारीक काट के डाल दूँगी। आप चाहें तो इसकी जगह स्प्रिंग ऑनियन का भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप ये सिंपल वाली प्याज भी डाल सकते हैं। मेरे पास अभी स्प्रिंग ऑनियन है नहीं, तो इसलिए मैंने ये सिंपल प्याज डाली है। तो आपके पास जो भी प्याज है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। बस इसे मैंने को अच्छे से चला लेना है। उसके बाद मैं इसमें जो हूँ एक साबुत लाल मिर्च लूँगी और उसे बीच से थोड़ा सा तोड़ के फिर डाल दूँगी। थोड़ा सा तोड़ के ही डालिएगा, नहीं तो फिर जो है मिर्च चटक सकती है। और इसको अच्छे से चला लीजिए। उसके बाद मैं जो हूँ इसमें अदरक लहसुन के पेस्ट का यूज़ करूँगी। मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब जो है अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। आप चाहे तो अदरक लहसुन बारीक काट के भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो है पत्ता गोभी लिया है और इसे भी मैंने लंबा लंबा काट लिया था और इसे डाल दिया है। उसके बाद गाजर, इसे भी लंबे लंबे काट लिए हैं, इसे भी डाल के चला देना है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी शिमला मिर्च, जिसके बीज मैंने निकाल लिए हैं। उसके बाद मैंने इसको लंबा लंबा काटा है और इसको अच्छे से चला लूँगी। उसके बाद जो है इसमें मैं डाल दूँगी मटर। ये फ्रेश मटर है, आप चाहें तो जो है फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। उसके अलावा आप और भी कोई सब्जियाँ ले सकते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पे जो है न्यूट्रेला लिया है, इसे मैंने उबाल के और निचोड़ लिया है, उसके बाद यूज़ किया है। बस इसको भी हमें अच्छे से चला लेना है। आपकी जो भी इच्छा हो वो सब्जियाँ डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे मशरूम डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें पालक का यूज़ भी कर सकते हैं। एक कटोरी के करीब जो है आप इसमें पालक भी डाल सकते हैं बारीक काट के, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे चिंग्स का हक्का noodles मसाला लिया है, उसका यूज़ करूँगी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच के करीब मैंने ये मसाला यूज़ किया है। उसके बाद जो है डेढ़ चम्मच के करीब मैं इसमें जो हूँ पानी मिक्स कर दूँगी। उसके बाद एक चुटकी के करीब ये मैंने काली मिर्च पाउडर डाला है, इसे मैंने सब्जियों में मिला दिया है। और अब जो है इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, जिससे सब्जियाँ फीकी ना लगे। और नमक डाल के भी जो है हमें अच्छे से इसको चला लेना है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। बस इसको चलाने के बाद अब मैं जो हूँ इसमें सॉसेस डालूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे केचप का यूज़ करूँगी। सबसे पहले टमाटो केचप डाल दीजिए। सॉसेस जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए, जैसा आपको पसंद है। उसके अलावा विनेगर एक चम्मच के करीब डाल दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे सोया सॉस डालूँगी।
बस एक चम्मच के करीब ही मैंने सोया सॉस भी डाल दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे चिली सॉस का यूज़ करूँगी। मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स जो है ग्रीन चिली सॉस लिया है, आप चाहे तो रेड चिली सॉस भी ले सकते हैं। रेड चिली सॉस डालेंगे तो कलर बहुत ही अच्छा आएगा और आप अगर इसमें फूड कलर डालते हैं तो बिल्कुल Market जैसा कलर आएगा, क्योंकि Market में जो है noodles में वो लोग फूड कलर का यूज़ करते हैं जिसको काफ़ी रेडिश लगते हैं। तो आपकी इच्छा तो आप डाल सकते हो। इसके अलावा और भी टेस्ट आपका इसका जो है इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप एक चुटकी के करीब अजीनोमोटो पाउडर का यूज़ कीजिए। उसके अलावा ये देखिए noodles बिखरे बिखरे दिख रहे हैं। इसका रीज़न ये है, मैंने noodles को बॉयल किया, ठंडे पानी में डाला और एक कॉटन के कपड़े में बांध के फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए रख दिया, जिससे थोड़े से कड़क हो गए हैं। और ये देखिए बिल्कुल नॉन स्टिकी बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। तो आप इसी तरीके से जो है अगर noodles को फ्रिज में रख देंगे दो तीन घंटे के लिए तो आपके noodles भी जो है चिपकेंगे नहीं आपस में और बहुत ही अच्छे बिखरे बिखरे बनेंगे। बस मैंने जो है बहुत तेज़ कर दी है गैस बिल्कुल फुल पे। अब मैं इसको अच्छे से भून रही हूँ और चलाने के लिए मैंने यहाँ पे चॉप स्टिक का यूज़ किया है। आप फोर्क की सहायता से भी चला सकते हैं जिससे noodles टूटेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से इसको आप चलाना आसान हो जाएगा। और आप इसको तेज़ आंच पे तीन से चार मिनट के लिए तेज़ी से भून लीजिए। बस ये देखिए, बस अच्छे से जैसे ही भून जाएंगे उसके बाद जो है ये सर्व के लिए तैयार हो जाएंगे। अभी देखिए बिल्कुल सर्व के लिए रेडी है। अब मैं इन्हें जो सर्व करूँगी। अभी देखिए सर्व के लिए रेडी है और आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। जैसे मैंने बताया है वैसे ही बनाइएगा तो आपके noodles भी ऐसे बिखरे बिखरे और यम्मी से बनेंगे। आगे भी मेरे साथ जुड़े रहने के लिए thank you.